नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम Rajasthan Police SI Bharti 2024 के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। डिटेल में एक एक चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले वीडियोज़ की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। यहाँ पर आपको केंद्र सरकार और राजस्थान स्टेट की सभी भर्तियों के बारे में अपडेट लगातार मिलती रहती है और सबसे पहले मिलती है। तो दोस्तों, बात करते हैं Rajasthan Police SI Bharti 2024 के बारे में। टोटल कितने पदों पर यह भर्ती हो, होने वाली है और कब तक इसका notification जारी होने वाला है। तो दोस्तों, आपको बता दें 670 प्लस पदों पर, लगभग 700 पदों के आसपास एसआई भर्ती होने वाली है। इसकी डिटेल में जानकारी हम देखते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्थान सब इंस्पेक्टर भर्ती 2024। सबसे पहले तो जो नए अभ्यर्थी हैं, जो एसआई के लिए तैयारी कर, करना चाहते हैं या तैयारी शुरू की है, उनके लिए यहाँ पर सारी चीज़ें डिस्कस कर देते हैं डिटेल में। सबसे पहले बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। तो एसआई भर्ती के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए? राजस्थान एसआई भर्ती में आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। साथ ही आपको सीईटी परीक्षा पास होना ज़रूरी है, यानी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है आपका सीईटी, वो आपका क्वालिफाई होना ज़रूरी है। उसके आधार पर कट ऑफ निकलती है और उसके आधार पर ही आप फिर एसआई भर्ती में आगे अप्लाई कर पाते हो। एज लिमिट की अगर बात करें तो एज लिमिट 21 से लेकर 27 वर्ष की इसमें होनी चाहिए और जो अलग-अलग कैटेगरी है उनको आयु में छूट की भी व्यवस्था है, वो कैटेगरी वाइज है। जैसे ओबीसी में 3 साल की है और अदर कैटेगरी की भी है। पद संख्या की अगर बात करें तो 678 प्लस, यानी लगभग आप मान के चलें कि 700 पदों पर एसआई भर्ती आने वाली है। Rajasthan Police SI Bharti 2024 जो है वो लगभग 700 पदों के लिए आने वाली है। अब बात करने वाले हैं कि इसका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है, राजस्थान एसआई भर्ती का सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी। लिखित परीक्षा में जो कट ऑफ जारी होगी उसमें जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई होंगे उसके बाद उनका पीईटी शारीरिक दक्षता परीक्षण होगा, फिजिकल जो एफिशिएंसी टेस्ट है वो होगा। इसके अलावा इंटरव्यू है, साक्षात्कार, मेडिकल टेस्ट है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। ये टोटल 5 स्टेज है एक तरीके से Rajasthan Police SI भर्ती में। तो इन 5 स्टेज के बाद में आपका फाइनल जो है सिलेक्शन होगा, यानी कि आपको पोस्ट अलॉटमेंट हो जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं राजस्थान एसआई के लिए अप्लाई करने के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है, यानी कि विज्ञप्ति कब जारी होगी और कब से कब तक भरी जाएगी, एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, उसके बारे में आपको एक जानकारी दे देते हैं। राजस्थान एसआई की जो भर्ती है इसके लिए जो लिखित परीक्षा का आयोजन है वो आरपीएससी द्वारा करवाया जाता है और इस भर्ती की विज्ञप्ति आरपीएससी के जो हमारे सोर्सेज हैं वहाँ से हमें जानकारी मिल रही है कि मार्च से अप्रैल के बीच, जी हाँ दोस्तों, मार्च से अप्रैल के बीच में आपको राजस्थान एसआई भर्ती की विज्ञप्ति मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जो नई सरकार बनी है इसकी पहली प्राथमिकता यही है कि युवा बेरोजगारों को जल्द से जल्द न्याय दिलवाया जाए, क्योंकि पिछले पाँच सालों में जो युवा बेरोजगारों के साथ अन्याय हुआ है वैसा अन्याय कहीं पे भी नहीं देखने को मिला जितना राजस्थान में हुआ। क्योंकि पिछले पाँच सालों में जो भर्तियां एक तो बहुत कम आई और जो आई वो केवल घोषणाओं में आई, उनमें पेपर लीक हो गए, सारी भर्तियां अटकी पड़ी हैं, ज्वाइनिंग नाम मात्र की मिली है लोगों को। तो पिछले पाँच सालों में युवा बेरोजगारों को नौकरियां नाम मात्र की मिली है, ज्वाइनिंग हुई नहीं है। जिनमें अगर किसी तरीके से धांधली होके अगर कोई भर्ती हो भी गई है तो उसमें ज्वाइनिंग नहीं मिली है। तो पिछली एसआई भर्ती में आपने देखा ही था कितना बड़े स्तर पर धांधली हुआ। आरएस में देखें, रीट में देखें, कोई भी भर्ती अछूती नहीं रही। तो इस बार की सरकार की प्राथमिकता युवा बेरोजगारों को न्याय दिलाने की, और उसके लिए पहली बैठक में जो पेपर लीक के लिए एसआईटी का गठन भी हो गया है और सब कुछ उसके लिए ऑर्डर जारी हो गए हैं, आपने कल आदेश देख लिया होगा। तो जल्द से जल्द जो पिछली भर्तियां हैं, चाहे वो एसआई की भर्ती हो, आरएस की भर्ती हो, रीट की भर्ती हो, उनमें जो पेपर लीक हुए और सेकंड ग्रेड की भर्ती हो, उनमें सभी दोषियों को जल्द से जल्द पकड़े जाने की और उन्हें सज़ा दिलाने का प्रावधान किया गया है। अब देखते हैं वो जांच कितनी जल्दी हो पाती है, लेकिन इस सरकार की प्राथमिकता स्पष्ट है कि रा, राजस्थान के युवा बेरोजगारों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में रोज़गार देने की और जल्द से जल्द उन्हें भर्तियों में अवसर दे करके न्याय दिलवाने की है। तो इसी क्रम में राजस्थान एसआई की जो भर्ती है वो उसकी विज्ञप्ति मार्च अप्रैल में आ जाएगी। और अगर बात करें एग्ज़ाम की तो लगभग तीन महीने मिनिमम आप मान के चले अप्रैल से, तो जुलाई अगस्त में आपका एसआई का रिटन एग्ज़ाम हो सकता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखकर ही आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी ही अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।